बैसनात के विलिंग में 19 अक्तूबर के उडान भरने के बाद लापता हुए स्पेन के पैराग्लाइडर पाइलोट को जटे दिन रेस्क्यू टीम ने सुरक्षित निकाला है स्पेन का पाइलेट जोस को विलिंग से पेरागलाइडिंग की उडान भनने के बाद लापता हो गया था जिसकी सूशना मिलने के बाद थानी रेस्क्यू टीम उसे सर्च करने में जुट गई थी स्पेन के पाइलेट जोस लुइस की लोकेशन बैसनाद के उत्रालाग से उपर विंग फेस खितर में जालसू के पास मिली थी इसके बाद इसके लिए संबंधित पाइलेट की इंसरेंस कंपनी के हेलिकॉप्टर की मदद ली गई जिसके बाद पाइलेट तक टीम पहुँच बाई लेकिन वहाँ पहाड़ियां होने की कारण चौपर को लैंग करना सुरक्षित नहीं था ऐसे में उस पाइलेट को वहाँ जरूरी खादे समगरी बगरम कपड़े आदी उपलफ़ करवाए गए थे सुबह ग्राउंड टीम के सहयोग पो चौपर की मदद से इस पाइलेट को सुरक्षित निकाल लिया गया स्टिम बैसनात विकास सुकला ने बताया कि पाइलेट को सुरक्षित निकाल लिया गया है उतका विट स्वास्ते के अंदर में चेक अप किया जा रहा है वह ठीक है इस एसक्यू में राहुल सिंग हर्दीव मेश आदी नहीं सहयोग दिया स्पेन से मिली जानकारी के अंजार पाइलेट जो स्पेन के स्कूल में टीचर था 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 वहां के चार हजार स्कूली बच्चे पांच दिनों से उसके कुशल होने की प्रात्ना कर रहे थे मंडे को 1700 आर्स से ये सिंगापूर के जो डिसीज़ पाइलेट है वो मिसिंग है तो हमने उनको लोकेट किया कोई तकरीबन 11 बजे तक बिग फेस माउंटेन के बैक पे और 12 बजे तक हेलिकॉप्टर से रेटरीव कर लिया था उनकी बोडी को अनफॉर्चुनेटली ही वज फाउंट डेड देर तो देर आफ्टर उसके बाद दुबारा सौटी लिया और फिर उसके बाद हमारी रेस्क्यू टीम ने स्पॉर्ट किया बंदला की पहाड़ियों में जो स्पैनिश पाइलेट है स्पैनिश पाइलेट की एक्जेक्ट लोकेशन देखी उसको फूड मैडिसन और गरम कप्रे हमने कली दे दिये थे तो बाकी आज सुबा रेस्क्यू कर लिया गया है सक्सेस्फुल उनको उठा लिया गया है इस टेबल मेडिकली फिट और इस रेस्क्यू अफर्ट्स में ज एंड मिस्टर रान बीचे तो पूरी रेस्क्यू निभाया गया और हमने सफलता पराप कर लिया स्पैनिश नेशनल को रिट्रीव करने का